Hi everyone, welcome back to Focus 2023, है ना। तो मुझे उम्मीद है कि आपकी 2023 की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक उठाते हैं, third battle of Panipat, why Marathas lost the battle. Main मुद्दा ये है कि ऐसा क्या हुआ, तो बैटल पे भी फोकस करेंगे और जो है मराठास की हिस्ट्री पे भी फोकस करेंगे। और 2014 में एक UPSC ने सवाल पूछा भी था कि why the third battle of Panipat was fought in 1761, तो why were so many empire shaking battles fought at Panipat. Panipat है भी टर्निंग पॉइंट माना जाता है, कई लोग मानते हैं कि, कई हिस्टोरियंस मानते हैं कि यहाँ से ब्रिटिश एरा चालू होता है, यहाँ से बेसिकली ब्रिटिशर्स की ग्रोथ पॉसिबल है, ब्रिटिशर्स का राज्य यहाँ से पॉसिबल है। तो है ये इंपॉर्टेंट। तो तीन चीज़ें ध्यान देंगे, पहले थोड़ा मराठास का बैकग्राउंड समझेंगे, थोड़ा हिस्ट्री ऑफ मराठास देखेंगे, फिर अहमद शाह अब्दाली थोड़ा सा जानेंगे बैकग्राउंड उनका भी क्या है, एंड then हम बात करेंगे कि बैटल में एग्जैक्टली क्या हुआ, राइट, है ना। तो बैटल में थोड़ा सा डीप जाएंगे। तो 14 जनवरी 1761 को blackest day of India's history माना जाता है। हाँ, ये बहुत ही घिनौना दिन है, बहुत ही जो है बुरा दिन है हमारी हिस्ट्री के लिए, क्योंकि यहाँ पे एक ही दिन में 50 से 60 हज़ार मराठास को मार दिया गया था। It was massacre, it was carnage, slaughter कर दिया गया था, ढूंढ ढूंढ के मारा जा रहा था उनको, राइट। तो समझेंगे कि ये दिन कैसे आया, क्या हुआ अचानक ऐसा। और इसके बाद जो कैंप में पचास, you know, बीस से तीस हज़ार जो महिलाएं और बच्चे बाकी कैंप फॉलोअर्स थे, उनको गुलाम बनाकर you know Afghanistan ले, ले जाया गया, राइट। तो ये काफ़ी बुरा हुआ जो है स्पेशली मराठास के साथ, एंड ओवरऑल अगर इंडियन हिस्ट्री में देखें तो हमारे साथ ये काफ़ी बुरा हुआ है, राइट। एंड इसके बाद जो मराठास हैं, जो हमें लग रहा था कि you know after Mughals ऐसा लग रहा था कि अब मराठा एम्पायर क्रिएट होगी, हिंदू पदपतशाही या अटक से कटक का जो उनका सपना था वो पूरा होगा, बट ऐसा नहीं हो पाएगा इस दिन की बदौलत या फिर इस बैटल की बदौलत, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हैं हाँ ये दिन ही खराब था, बहुत ज़्यादा खराब था। आइए समझने की कोशिश करते हैं। इनफैक्ट ये जो पेंटिंग आप देख रहे हैं मेरे पीछे, ये सत्रह सौ सत्तर में सत्तर में फैज़ाबाद की एक पेंटिंग है जिसमें उन्होंने इस बैटल को पेंट करने की कोशिश करी है। बट यकीन मानो इतनी धुआं धुआं दिखेगा आपको, ये पेंटिंग शायद ये दिखाना चाहती है कि हाँ ये पूरा ही धुआं ही उड़ गया था, राइट, है ना। जो है समझ समझते हैं कि कैसे यहाँ तक हम पहुंचे, क्या हुआ था यहाँ पे। चलिए, तो मैं अभिषेक श्रीवास्तव ये बात शुरू करते हैं। तो ये 1760 का मैप है। 1760 में आप समझिए तो एक बड़ी एम्पायर आपको नजर आ रही है। ये जो पूरा पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, this is all Maratha empire. ये इधर बंगाल तक भी पहुंच गए हैं, अवध पे भी भारी पड़ रहे हैं। इनफैक्ट नॉर्थ इंडिया में अगर आप समझिए तो नॉर्थ इंडिया में मराठास का काफी भय है, राइट। ऐसा लग रहा है कि हर कोई को लग रहा है कि हाँ ये हमारी एम्पायर लेके चले जाएंगे। अब यहां तक कैसे पहुंचे, थोड़ा राइज ऑफ मराठास में देखते हैं कि एक जमाने में जब शिवाजी की हम बात करें तो ये कुछ शिवाजी की टेरिटरीज हुआ करती थी, राइट। वहां से यहां तक कैसे पहुंचे बात करते हैं, राइट। थोड़ा सा मॉडर्न इंडिया में स्टिक करेंगे तो शिवाजी अगर हम देखें तो शिवाजी की डेथ होती है 1680 में। उसके बाद दारोमदार आता है उनके बेटे संभाजी पे। संभाजी को 89 में औरंगजेब एग्जीक्यूट कर देते हैं।
और इनके जो बेटे हैं साहू, साहू को वो इम्प्रिजन कर देते हैं, जेल में डाल देते हैं, ये सोचकर कि किसी दिन मुझे नेगोशिएट करने का मौका मिलेगा मुगल्स के साथ। तो ऐसा सोचकर साहू, साहू को जेल में डाल दिया जाता है। औरंगजेब की डेथ हो जाती है 1707, नहीं, डेथ ऑफ औरंगजेब। और यहां पर औरंगजेब के बेटे जो कि अब यहां पे बने हैं मुगल एम्परर, वो मराठा से दोस्ती करना चाहते हैं या मराठा के साथ दुश्मनी खत्म करना चाहते हैं, और इसीलिए 1707 में साहू को रिलीज किया जाता है। बट, बट इतना आसान नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी जीजाबाई जो है और Shivaji two, sorry Tarabai and Shivaji two already जो है मराठा एम्पायर को उस समय ओन करते हैं। बट किसी तरह, किसी तरह by civil war, by tactics, by diplomacy, है ना, और not him but जो है you know his other leaders and all, जैसे बालाजी विश्वनाथ। तो ओवरऑल हम देखेंगे कि he is back into picture और यहां पर ये मराठा किंगडम वापस मिल जाती है। तो साहू को मराठा किंगडम वापस मिल चुकी है। But, but the point is कि it is, the story is not about Sahu, but the story is about Sahu के नीचे जो पेशवाज हैं। अब यहां पे पेशवाज की जो पोजीशन है, ऐसा नहीं कि पेशवा साहू के अंडर पहली बार हायर होंगे। पेशवा एक पुरानी पोजीशन है जो कि जनरली फाइनेंस देखती थी, at general administration, home ministry type जो है देखती थी वो, राइट। बट धीरे धीरे अंडर साहू पेशवा की पोजीशन बहुत स्ट्रांग होने लगी। पेशवाज ऑलमोस्ट वजीर की तरह बन गए, सारी पावर जो है वो पेशवाज के पास कंसंट्रेट होने लगी और इनफैक्ट साहू के अंडर ही ये पोजीशन हेरिडिटरी होनी चालू हो जाएगी, इनका बेटा ही फिर पेशवा बनेगा। अब पहले भी कुछ और पेशवा रहे हैं जैसे सोनपत दलबीर और एक मोरपंत त्र्यंबक पिंगाले, ये शिवाजी के पेशवा हुआ करते थे। रामचंद्र पंत अमत्या ये जो है, आ, ये आपके राजा राम जी के साथ थे। And then, and then Balaji Vishwanath. तो कहानी बेसिकली बालाजी विश्वनाथ से शुरू होती है। बालाजी विश्वनाथ 13 में पेशवा बन रहे हैं और अगर देखिए तो अपने रेन में इन्होंने, इन्होंने स्टेबलाइज किया है साहू को, सेनाकार्ते का टाइटल इनको दिया गया है। यहीं से पोजीशन हेरिडिटरी हो रही है कि इन्हीं का बेटा पेशवा बनेगा, राइट। तो साहू को सपोर्ट किया। फारूक सियार उस समय मुगल एम्परर हुआ करते थे। फारूक सियार से इस चीज को एक्सेप्ट कराया, कबूल कराया कि हाँ साहू को आप रिकॉग्नाइज करिए कि मराठा के, आ, मराठा के हेड हैं वो, हमारे राजा हैं वो, रिकॉग्नाइज भी कराइए। और फिर जब फारूक सियार के खिलाफ यानी मुगल एम्परर के खिलाफ जब कॉन्स्पिरेसी हो रही थी बाय सैयद ब्रदर्स, तो सैयद ब्रदर्स की मदद करके फारूक सियार को मरवाया भी। तो बालाजी विश्वनाथ जो है वॉर वाइज या डिप्लोमेसी वाइज दोनों ही तरीके से मराठास को यहाँ पे लीड कर रहे थे। याद रखिए वो पेशवा हैं, काइंड ऑफ अभी राजा के नीचे हैं। राजा कौन है? साहू।
अगेन बालाजी विश्वनाथ से जो कहानी चालू हुई तो अगली एंट्री होती है बाजीराव की। बाजीराव को आप जानते हैं, 1720 से 1740 बाजीराव है, और बाजीराव के बाद हैं बालाजी बाजीराव, उनके बेटे। इन दोनों को समझते हैं, पहले बात करते हैं बाजीराव की। यही दोनों आज हमारे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो बाजीराव, अब बाजीराव I don't think introduction की जरूरत है, मोस्ट प्रॉब्ली आपने शायद जो है ये मूवी बाजीराव मस्तानी देखी हुई होगी। तो बाजीराव एक्सपेंशन चालू करते हैं। इनफैक्ट जो फिलॉसफी ऑफ एक्सपेंशन है, जो philosophy of pan India empire है कि हाँ हम अटक से कटक तक का राज्य क्रिएट करेंगे, ये सपना देखा है बाजीराव ने, राइट। हिंदू पद पदशाही यानी हिंदू एम्पायर क्रिएट करेंगे, ये जो सपना है ये सपना है बाजीराव का, राइट। और ये लड़ेंगे भी। ये इनकी खास बात है कि ये फ्रंट से लीड करते हैं। फ्रंट में आप देखेंगे तो 1722 में सबसे पहले पोर्चुगीज से इन्होंने सालसिटे और बसीन, ये दो आइलैंड, ये दो प्लेसेस, दो जो है पोर्ट इन्होंने पोर्चुगीज से ले लिया है। देन उसके बाद जो है कैपिटल भी शिफ्ट करी है। प्लस एक और इनके साथ जो है चीज जुड़ी हुई है वो है system of confederacy, very important system of confederacy इन्होंने शुरू किया था। थोड़ी देर में समझते हैं कि क्या होता है, बट ओवरऑल इंपैक्ट देखिए कि हाँ, he was able to get Malwa, Rajasthan, Gujarat, Deccan, इन सब जगह मराठा का वर्चस्व पहुंचाने का काम इन्होंने किया है। देन इवन 1737 तक आते आते दिल्ली पे भी अटैक किया। कहते हैं कुछ 500 घुड़सवारों के साथ दिल्ली पे रेड कर दिया and nobody could defeat him. Total 41 battles और कभी भी नहीं हारे, right. Unfortunately he died in 1740, है ना, सडन डेथ है। बट द पॉइंट इज इन्होंने जो कॉन्फेडरेसी क्रिएट करी, कॉन्फेडरेसी, इस कॉन्फेडरेसी को जरा देखते हैं। इन्होंने कहा कि जो मराठा सरदार हैं, मराठा सरदारों को इन्होंने जगह जगह प्लेस कर दिया कि हाँ ग्वालियर में शिंदे होंगे और जो है यहाँ इंदौर में होलकर होंगे, सिमिलरली इधर भोसले हैं, पेशवा पूना साइड रहेंगे, सिमिलरली गायकवाड़ गुजरात साइड रहेंगे। तो इस तरीके से आपका अपना अपना स्फेयर होगा, राइट, है ना। इसमें अभी जो आपको देखने लायक है थोड़ा सा याद रखिएगा, is Scindia in Gwalior and Holkar in Indore. बाकी नेवालकर, गायकवाड़, तो जगह जगह इन्होंने ऐसी लीडरशिप क्रिएट कर दी। और ओवरऑल यू विल रियलाइज कि मराठा एक सेंट्रलाइज्ड पावर नहीं है। ऐसा नहीं है कि हाँ साहू जो हैं वो इस पूरे को लीड कर रहे हैं। इनफैक्ट रीजन भी यही है कि Sahu was not as a strong leader जैसे शिवाजी। शिवाजी बहुत स्ट्रांग लीडर थे, बट साहू उनके मैच में नहीं थे। एंड साहू जब उतने अच्छी लीडरशिप नहीं प्रोवाइड कर पा रहे थे तो इट वॉज नेसेसरी, बाजीराव को ऐसा लगा कि ज़रूरी है कि हम लोग एम्पायर में इस तरीके से पावर सेंटर्स क्रिएट कर लें और हम सब मिल के एक्सपैंड करें। एवरीबडी शुड फील कि वो इस पूरी एम्पायर का पार्ट है और एवरीबडी शुड फील कि हमें इस एम्पायर को ग्रो करना है।
राइट। तो confederacy was very good idea initially, specially because Shahu was not leading. Secondly, अगर एक स्ट्रॉन्ग पेशवा है जैसे बाजीराव, तो भाई ये सारे लोग अलाइंड रहेंगे, ये सारे लोग बाजीराव के साथ खड़े रहेंगे और एक्सपेंशन में पूरी मदद करेंगे। तो जो उनका जो सपना है हिंदू पद पदशाही का, वो तब पूरा हो सकता है जब ये सारे लोग एक साथ एक साथ लड़ाई करें और एक ही यू नो बॉडी का पार्ट रहे। तो कॉन्फेडरेसी किसने शुरू करी? बाजीराव ने। समझते हैं आगे। नेक्स्ट उनके बेटे आते हैं बालाजी बाजीराव। तो ये अपने फादर के सपने को, नाना साहेब पेशवा यह इनको कहा जाता है, और ये अपने फादर के सपने को आगे लेकर जाना चाहते हैं, राइट। तो ये और एक्सपेंशन करेंगे नॉर्थ वेस्ट साइड में, ईस्ट साइड में, सेंट्रल इंडिया में। तो जो हम मैप में एम्पायर देख रहे थे, इनफैक्ट अगर आप समझिए तो ये जो एम्पायर पूरी क्रिएट हो रही है, ये कहीं ना कहीं यू नो फाइनल जो टच है वो बालाजी बाजीराव का है। तो Balaji Bajirao will take this. By the way, ये पिक्स जो मैं यूज कर रहा हूँ, एक मूवी आई थी पानीपत जो है, वहां से मैं ये इमेजेस यूज कर रहा हूँ, courtesy Panipat movie, right. Okay, so अब इन्हीं इसी टाइम में आप देखिए तो साहू जी की डेथ हो जाती है। साहू जी एनीवे लीड नहीं कर रहे थे, हमें समझ में आया, पेशवा ही थे जो ये नो पूरी लीडरशिप प्रोवाइड कर रहे थे। तो यहाँ पे बालाजी बालाजी बाजीराव क्या करते हैं, बालाजी बाजीराव एक एग्रीमेंट करते हैं, इसे कहा जाता है संगोला एग्रीमेंट। संगोला एग्रीमेंट के तहत जो मराठा किंग है, यानी साहू के जो भी वंशज हैं, जो कि नहीं है बट जो भी वंशज होंगे जो क्लेम कर रहे हैं, they will be like Maratha king but they will be royal fainéant. Royal fainéant मतलब कि वो पैलेस के मेयर होंगे बट वो डू नथिंग किंग होंगे, वो कुछ करेंगे नहीं, कोई इंपैक्ट नहीं होगा, पूरा पूरा जो दारोमदार होगा वो पेशवास पे होगा। तो Peshwas took that leadership, he took that leadership, और संगोला एग्रीमेंट से अब राजा का कोई बहुत मतलब नहीं रह गया। आप मेयर मेयर की तरह रहिए, पैलेस में रहिए, आराम करिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम मैनेज कर लेंगे एम्पायर को। नाउ अब नाउ इनके टाइम में एक्सपेंशन चालू हुआ, ये बंगाल पहुंच गए, अलीवर्दी खान को हरा दिया बंगाल में इन्होंने। मुगल्स के साथ जाके एग्रीमेंट किया बावन में। मुगल्स को क्या बोला कि भाई देखिए हम बड़ी एम्पायर क्रिएट हो गए हैं, राइट, आप उस हिसाब से अभी वीक हैं, तो हम ऐसा करते हैं क्योंकि आप भारत के बादशाह हैं, इस बात को हम रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, तो हम ऐसा करते हैं कि हम आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे, सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे जब भी जरूरत पड़ेगी। उसके बदले हमें क्या करिए, हमको नॉर्थ वेस्ट एरिया का, इस एरिया का चौथ दे दीजिए, चौथ या तो इस एरिया का हमें चौथ दे दीजिए। चौथ मतलब इस एरिया के रेवेन्यू का 25% हिस्सा हमारे पास जाएगा, दैट इज चौथ, एक चौथाई 25% ये हमको मिलना चाहिए। प्लस प्लस आगरा और अजमेर का, राइट, यहाँ का टोटल टोटल रेवेन्यू हमें मिल जाना चाहिए, राइट। तो kind of a fees for us कि हाँ ठीक है, हम आपको सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे और जो है आप हमें इस तरीके से रेवेन्यू सपोर्ट दीजिएगा। सिमिलरली 1758 में जो इनका सपना था अटक का, है ना, अटक से कटक तक, तो देखिए अटक पहुंच गए हैं ये, राइट। तो दिस इज अटक, ये पेशावर। तो अटक फाइनली इनकी एम्पायर जो बाजीराव ने सपना देखा था कि अटक तक पहुंचेंगे, वो पूरा हुआ, अटक तक ये लोग पहुंच गए। इनफैक्ट 1759 में ही इज एट कांधार, है ना, तो इधर कांधार पड़ेगा आपका अफगानिस्तान, कांधार तक भी ये लोग पहुंच गए, कांधार।
प्लस पंजाब में अच्छा खासा होल्ड क्रिएट हो गया है, Punjab is like with them now. तो 1759 तक आते आते they are very close, right, जो है एक अच्छी एम्पायर, बड़ी एम्पायर क्रिएट हो गई है और ऐसा लग रहा है कि अब भारत में मराठा का राज्य होगा, है ना, जो वो क्रिएट करना चाहते थे, फाइनली वो दिन आ गया है। तो ये कहानी थी मराठास की साइड से, कैसे वो राइज हुए। लेकिन एक पैरेलली एक दूसरी कहानी चल रही है, राइट, पैरेलली दूसरी कहानी चल रही है कि जो है अहमद शाह अब्दाली कौन है। अहमद शाह अब्दाली को समझते हैं थोड़ा, राइट। अहमद शाह अब्दाली में आप समझिए, अहमद शाह अब्दाली तो 1739 में एक अटैक होता है। 1739 में एक पर्शियन रूलर है नादिर शाह, वो अटैक करते हैं। Nadir Shah, Nadir Shah he is Persian. और ये ये बात ये प्रूव कर देता है कि भाई अब अब जो मुगल्स हैं वो उतने स्ट्रांग नहीं रहे। उस समय मोहम्मद शाह रंगीला थे, दिल्ली तक चले आए हैं, सैक कर दिया है पूरा, अच्छा खासा पैसे लेके गए हैं। तो 1739 battle of Karnal is Nadir Shah, battle of Karnal. अब इन्हीं को सक्सीड करते हैं, इन्हीं के जनरल हुआ करते थे, इन्हीं को सक्सीड करते हैं अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह, है ना। और ये यहां पे किंगडम क्रिएट करते हैं which is Durrani kingdom, Durrani kingdom. तो अब्दाली की बेसिकली ये अपनी एक किंगडम है, अफगानिस्तान एरिया में उनका राज्य चलता है। और वो राज्य क्योंकि क्योंकि ही इज रेडिंग इंडिया, तो कुछ आठ बार इंडिया पे उन्होंने रेड किया है, बहुत सारा पैसा लेकर चला गया है। 1757 वाली रेड में उन्होंने खुद डिसाइड किया है कि यहां पे मुगल एम्परर कौन है, तो उन्होंने एक्नॉलेज किया है आलमगीर टू को कि भाई चल ठीक है तू ही बन जा मुगल एम्परर, राइट। और साथ ही साथ साथ ही साथ यहाँ पे रोहिला चीफ है, रोहिला चीफ नजीबुद्दौला। तो दिल्ली के बगल दिल्ली के बगल एक और किंगडम एग्जिस्ट करती है, छोटी सी किंगडम रोहिलास की, अफगान है लोग, छोटी सी किंगडम रोहिलास की एग्जिस्ट करती है। वहां के हेड नजीबुद्दौला हैं। नजीबुद्दौला को कहेंगे कि भाई तुम मीर बख्शी हो और तुम मेरे एजेंट हो, तुम मेरे आदमी हो, यहां बैठोगे और देखोगे कि क्या कर रहा है, राइट। एम्पायर पे नजर रखोगे, मुगल एम्पायर पे तुम नजर रखोगे। तो कायदे से मुगल एम्पायर अब यहाँ नाम का मुगल एम्पायर रह गया है, अब्दाली के रहमो करम पे यहाँ पे इस समय बात चल रही है, राइट। ये माहौल यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएटेड है 1757 में, है ना, कि भाई अब्दाली का राज्य काइंड ऑफ चल रहा है। अब 1758 में हुआ क्या, अगले ही साल क्या हो रहा है कि नजीबुद्दौला, क्योंकि मराठास ने वादा किया था कि भाई हम आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे, हेल्प प्रोवाइड करेंगे, तो मराठास मराठास को उस समय लीड कर रहे हैं सदाशिव भाऊ। सदाशिव भाऊ सदाशिव भाऊ कहते हैं अच्छा ठीक है, तो सदाशिव भाऊ आते हैं दिल्ली में और नजीबुद्दौला को एक्सपेल कर देते हैं, निकाल देते हैं नजीबुद्दौला को। अभी नजीबुद्दौला को बहुत बुरा लगता है, वो रोहिला का चीफ है, राइट। अब जरा समझिए इस बात को कि ये छोटी सी मुगल किंगडम, मुगल ज्यादा बड़ी नहीं बची हुई, इन्हीं के बगल रोहिलास।
और इन्हीं के बगल यहाँ पे अवध। अवध में उस समय रूल कर रहे हैं, अवध में बैठे हैं शुजाउद्दौला, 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 शुजाउद्दौला बैठे हुए हैं। तो ये दोनों कहेंगे कि ये क्या हो रहा है भाई, रोहिलास में नजीब, नजीबुद्दौला क्या ऐसे कैसे कर दिया, मराठास ने हमारे साथ बहुत गलत किया है, राइट, इनको, इनको जो है सबक सिखाया जाए। तो ये दोनों यहाँ पे मिल जाएंगे और ये कॉल देंगे किसको, ये कॉल देंगे अब्दाली को कि sir we need your help, please come, right. यहाँ पे हमको हमारी बेइज्जती हो गई, हमको दिल्ली से निकाल दिया इन्होंने, यहाँ पे तो मराठास छा रहे हैं। तो यहाँ पे अच्छा अवध को डर भी है कि मराठास हम पे भी अटैक करेगा, इसलिए वो और ज़्यादा जो है इसमें इंटरवीन करना चाहता है। तो अब अब्दाली कहेगा क्या तुम्हारे पचड़ों में पड़ूंगा, पहले तो थोड़ा सा रिलक्टेंट है, राइट। फिर ये कहेंगे कि नहीं सर जो है इसको जिहाद करना है, हमें जिहाद का नाम दे देंगे, राइट। फिर कहेंगे अच्छा नहीं सर दो करोड़ रुपया भी दे देंगे आपको हम, राइट, है ना, फाइनेंशियली भी पूरा you know help करेंगे आपको, प्लीज प्लीज आइए। अब्दाली कहेगा ठीक है भाई इतनी जिद कर रहे हो, दो करोड़ रुपया भी बोल दिया तो ठीक है आ जाते हैं। तो that's how Abdali agreed कि मैं आ जाता हूँ ना। अब जो है कहानी चालू होती है। अब ये सत्रह सौ इकसठ की बैटल, अब देखते हैं कि क्या होता है सत्रह सौ इकसठ। तो जैसे कि अब्दाली ने कहा कि भाई ठीक है मैं आ रहा हूँ, तो अब्दाली निकले अपने उधर से, है ना, अपनी एम्पायर से निकले और पहुंचे कहाँ, पहले कांधार वगैरह पहुंचे, इसको रिलीज किया जाए। पंजाब में जो, जो है you know जो एरियाज चले गए थे, आ, मराठास ने जो एरियाज पे कैप्चर कर लिया था, पहले वो एरियाज क्लियर किए। और फिर ये जो बगल में रोहिला किंगडम हमको दिख रही है यहाँ पे छोटी सी, this is, these are Rohilla, ये बीच में मुगल हैं, राइट। तो यहाँ पे आ जाएंगे अब्दाली, यहाँ आ जाएंगे और कहेंगे रुकते हैं यहाँ पे। तो यहीं पे एक जगह है अनूप शहर, अनूप शहर में आके वेट कर रहे हैं। बाकी उनके सपोर्ट में आपको पता है अवध भी है और जो है मुगल्स भी कहेंगे हाँ ठीक है आप ही को सपोर्ट कर लेते हैं, ऑप्शन ही क्या है, राइट। तो यहाँ मुगल भी उन्हीं को सपोर्ट कर रहे हैं सरप्राइजिंगली। तो overall, overall now Ahmad Shah is basically, Ahmad Shah Abdali is waiting कि हाँ ठीक है आइए साहब क्या करना है ना। अब मराठास कहते हैं अच्छा ठीक है ऐसे कैसे भाई, आपने, आप हमारी टेरिटरी में आ गए हैं, जो हमारा एरिया था उस एरिया में आप जो है पेनिट्रेट कर रहे हैं, तो भाई जवाब देना पड़ेगा। अब जवाब देने के लिए हैं हमारे बालाजी बाजीराव। बालाजी बाजीराव कहते हैं कि ठीक है मैं एक सेना भेजता हूँ, हेड बनाते हैं उसमें सदाशिव भाऊ को, सदाशिव भाऊ आप जाइए। सदाशिव भाऊ के साथ वो अपने ही बेटे विश्वास राव को भी भेजेंगे कि नहीं आप भी बैटल में जाइए। This is happening in 1760, starting of 1760 March somewhere, right, है ना, 1760 में बेसिकली हो रहा है। एंड, एंड तो विश्वास राव को भी वो उनके साथ भेज देते हैं। नाउ, नाउ अब यहां से आर्मी निकलती है, जगह है उदगीर, राइट, उदगीर जो है महाराष्ट्र में ही, उदगीर पुणे के आप जो है थोड़ा ईस्ट जाएंगे तो उदगीर पड़ेगी, ये यहाँ पे पुणे के साइड में उदगीर। यहाँ से सेना निकलती है तो बड़ी सेना है, मतलब चालीस हज़ार जो है कि घुड़सवार हैं यहाँ पे, आर्टिलरी वगैरह भी है, पंद्रह हज़ार ट्रूपर्स हैं उनके साथ, राइट, है ना, आर्टिलरी भी है आपकी यहाँ पे। तो अच्छा खासा you can say strong सेना यहाँ से निकल पड़ी है। और रास्ते में अभी जब ये ऊपर जाएंगे तो ऊपर इनको, जब ये ऊपर पहुंचेंगे तो इनको आगे और सपोर्ट भी मिलेगा। तो ये उदगीर से निकले हैं यहाँ से, आगे अभी आपको इंदौर पे होल, होलकर मिल जाएंगे, होलकर, और, और आगे जाएंगे तो ग्वालियर में, ग्वालियर में सिंधिया भी मिल जाएंगे। तो अब ये एम्पायर, ये जो रू, ये जो, जो है सेना है, ये पहुंची दिल्ली, दिल्ली पहुंची इन्होंने। और ये जो इतनी बड़ी सेना है दिल्ली ऑफकोर्स डिफेंड नहीं कर पाएगी, तो दिल्ली तुरंत, तुरंत इनके हाथ दिल्ली लग जाएगी, तो दिल्ली तुरंत ही हार जाए, जीत जाएंगे, है ना। अब दिल्ली पे अब ये बैठे हुए हैं, दिल्ली पे वेट कर रहे हैं कि हाँ भाई देखो वेट करते हैं, तीन महीना समवेयर इन्होंने वेट किया है, राइट। और सामने की तरफ, सामने की तरफ कौन बैठा हुआ है, अब्दाली बैठे हुए हैं। नाउ अब ये माहौल कैसा क्रिएट हो रहा है, ये जमुना नदी है, राइट। जमुना नदी पे दिल्ली पे, दिल्ली पे यहाँ पे वेट हो रहा है, यहाँ पे मराठास हैं, और सामने की तरफ ही जो है आपका मेरठ है, सहारनपुर है, not to the scale, बस ऐसे लिख दे रहा हूं मैं, सहारनपुर और मेरठ। ये, ये पॉइंट किसका है, ये पॉइंट है अब्दाली का। अब्दाली के अलाइज, अब्दाली की सेना यहाँ पे सहारनपुर मेरठ में यहाँ पे वेट हो रहा है कि भाई जो है आइए अटैक करते हैं, राइट, है ना, लड़ाई होगी, राइट। और सामने दिल्ली में पहुंच चुके हैं कौन, सामने दिल्ली में पहुंच चुके हैं आपके अब जो है मराठास, राइट। तो ये अब ये बीच में यमुना नदी है, थोड़ा बारिश वारिश भी हो रही है, जुलाई उलाई का महीना है, तो बारिश की वजह से थोड़ा उफान ज़्यादा है, तो इसे इस समय अभी कुछ पार कर पाना उतना आसान नहीं होगा। नाउ, नाउ अब होगा क्या कि अब, अब सदाशिव भाऊ सोचेंगे कि क्या करना है, क्या करना है भाई, क्या किया जाए, ऐसे बात कैसे बनेगी, कौन भिड़े जाके। तो now Sadashiv Bhau will make first move, और एक आगे एक और पॉइंट है, this point is Kunjpura, right, this point is Kunjpura. Kunjpura पहुंचेंगे वो, कहेंगे रुको कुंजपुरा पे अटैक करते हैं। कुंजपुरा पे जब अटैक करेंगे तो यहां कुछ बीस हजार अफगान हैं, और ये एक्चुअली सप्लाई प्रोवाइड कर रहा था अब्दाली को। अब ये kind of a very strong very good move कि हाँ कुंजपुरा जो कि सप्लाई प्रोवाइड कर रहा था अब्दाली को, अभी कुंजपुरा इन्होंने जीत लिया है, बीस हजार अफगान भी साफ हो गए यहाँ पे, बढ़िया, ऐसा लगा कि बहुत बढ़िया मूव हो गया, राइट। अब इसी में ये और आगे चले गए कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र पहुंच गए, कुरुक्षेत्र। और ये अगर समझो तो ये कुरुक्षेत्र जाने का जो मूव है, ये कायदे से अब्दाली को उन्होंने ब्लॉक कर दिया है कि अब्दाली यहां से वापस जा ही नहीं सकता, राइट। अब्दाली के वापस जाने का रास्ता ही इन्होंने टेक्निकली ब्लॉक कर दिया है, राइट, है ना। नाउ जब ये जो है कुरुक्षेत्र पहुंचते हैं तो इन that case Abdali कहता है अच्छा, है ना, तो अब तक ये बाकी सब ठीक था, बट अब्दाली जो है यहाँ पे अपना मूव खेलता है, and Abdali moves to, Abdali moves to this area, और यहाँ पे इनको ब्लॉक कर लेता है।
कहता है ठीक है भाई, हम अफगानिस्तान नहीं जा सकते और अब आप नीचे नहीं जा सकते, है ना। तो अब ये फंस गए हैं, अब ये नीचे का रास्ता इनका ऑलरेडी ब्लॉक हो चुका है। अब ये क्या है कि देखो बड़ी सेना है, साथ में कैंप फॉलोअर्स भी हैं, महिलाएं हैं, बच्चे हैं, राइट। और देखो ये बहुत गलत डिसीजन था इतने सारे कैंप फॉलोअर्स को लेकर आना, इतने सारे महिलाओं बच्चों को लेकर आना, है ना। पिलग्रिमेज कहते हैं कि हाँ पिलग्रिम के लिए जा रहे थे वो लोग, तीर्थ यात्रा वगैरह के लिए जा रहे थे, इनको लेकर आना वॉज रॉन्ग। प्लस, प्लस यहाँ पे भाऊ के पास या सदाशिव भाऊ के पास ऐसा कोई बहुत पैसा, बहुत you know जो है, आ, जो है रिसोर्सेज भी नहीं है। And, and he was more like कि रास्ते में जो भी चीज़ मिलेगी, जो भी गांव पड़ेंगे वहां से हम रिसोर्सेज बटोरेंगे, तो वो जो है, रास्ते में चल रहा था। बट ये कोई बहुत सस्टेनेबल मोड नहीं था जिसके थ्रू ये आए थे। हाँ, ये सप्लाई इनको मिल गई थी कुंजपुरा की, तो फॉर the time being ये अच्छा हो गया था कि ये सप्लाई मिल चुकी है, राइट। कुंजपुरा की सप्लाई इनको मिल चुकी थी, बट अब ये ब्लॉक हो चुके हैं। अब ये कब तक सस्टेन करेंगे, कितना वेट किया जाए। तो अब यहां से जो गेम शुरू होता है वो वेट का गेम है, राइट। अब तीन महीने का वेट है यहाँ पे, अब वेट करना चालू करेंगे। अब ये, ये बेसिकली यहाँ पे कहाँ वेट कर रहे हैं, ये लोग वेट कर रहे हैं पानीपत पे। पानीपत पे कैंप लगाएंगे और अब वेट चालू है, राइट। वेट तीन महीने का लगभग यहाँ पे इंतजार होगा, है ना, है ना। तीन महीने का इंतजार हो रहा है। अब क्या है कि हाँ तीन महीने के इंतजार में आ चुका है दिसंबर। अब दिसंबर में ठंड पड़ रही, नॉर्थ इंडिया की ठंड है। नॉर्थ इंडिया में तो पता बहुत ठंड होती है, बहुत ज़्यादा ठंड होती है। तो जिस समय जिस जहाँ पे लोग बैठे हैं, अच्छा आप कहेंगे ठंड होती तो क्या हो गया, हम भी तो नॉर्थ में रहते हैं, या कोई बहुत सारे लोग आप में से बहुत नॉर्थ में रहते होंगे। अरे ये लोग साउथ से आ रहे हैं, ये लोग मैरीटाइम एरिया से आ रहे हैं, जो है महाराष्ट्र से आ रहे हैं, वहाँ इतनी ठंड थोड़े होती है। तो इन्होंने कभी इतनी ठंड तो नहीं देखी थी, राइट। या they are not habitual for this kind of जो है, विंटर, तो वो तो आदत है नहीं। प्लस खाना भी खत्म हो रहा है, बीमारियां फैल रही हैं, लोग मर रहे हैं। अब यहाँ सिचुएशन बिगड़ती जा रही है पानीपत में, राइट। अब क्या करें, क्या करें, तो फाइनली दे डिसाइडेड। तो एक दिन मीटिंग हुई, है ना, तो ये जो है बारह जनवरी को समवेयर, बारह जनवरी सत्रह सौ इकसठ, तो सत्रह सौ इकसठ चालू हो चुका है और अब क्या करा जाए समझ नहीं आ रहा है यहाँ पे। तो सत्रह सौ इकसठ अब हुआ कि भाई अब कोई रास्ता नहीं है, लड़ना ही पड़ेगा, अब भिड़ना पड़ेगा भाई, क्या ही किया जाए, है ना। अब्दाली खड़ा है यहाँ पे, वेट कर रहा है। और अब्दाली के पास देखो रिसोर्सेज बहुत हैं, इधर से समझ रहे हो, इधर से जो है लखनऊ सपोर्ट कर रहा है उसे, अवध, अवध सपोर्ट कर रहा है, रोहिला सपोर्ट कर रहे हैं, तो यहां उसे वेट करने में, खड़े होने में कोई दिक्कत नहीं है। अब्दाली ने दोस्त अच्छे बना रखे थे, राइट, जबकि यहां पे भाऊ को नॉर्थ इंडिया में सपोर्ट करने वाला सिस्टम नहीं एग्जिस्ट करता, तो भाऊ फंसे हुए हैं, सदाशिव भाऊ फंस चुके हैं पूरी तरह से। तो अब कोई रास्ता नहीं बचा और लगा कि अब जो है लड़ा जाए भाई, क्या ही करेंगे, चलो करो, अटैक करो, right. And now they will finally attack. सब लोग मीटिंग मीटिंग होती है, कहते हैं चलो अटैक करते हैं, है ना, पान वान बांटा जाता है और इस तरीके से होता है अटैक। तो ये फॉर्मेशन है, राइट। अगेन इतना डिटेल समझना जो है बहुत ज़रूरी नहीं है, but just for the sake of understanding अगर हम समझें तो यहाँ पे इस फॉर्मेशन से, है ना, जो इनका डिस्कशन होता है कि इस तरीके से हम लड़ाई करेंगे। अब यहाँ पे होता है कि पहले जो हमारा लेफ्ट फ्लैंक है, ये वाला फ्लैंक अटैक करेगा। अब लेफ्ट फ्लैंक पे इनके पास है इब्राहिम गार्दी।
इब्राहिम खान गार्दी। इब्राहिम खान गार्दी तोपची है, बंदूकची है, राइट, और ये ये जो है आर्टिलरी वगैरह बढ़िया मैनेज कर सकता है। और ये लोग जब इस इस फ्लैंक से अटैक करते हैं तो एकदम पियर्स करते हुए निकल जाते हैं, बढ़िया अटैक होता है। हालांकि इसमें भी कुछ गलती है कि हाँ जो घुड़सवार हैं वो आगे निकल गए तो गोली नहीं चला पा रहे बेचारे, राइट, बट फिर भी Alivardi Khan made a very good move. Alivardi Khan Gardi, right, made a very very good move. He is considered as forgotten hero, right, कि हाँ इस बैटल में अगर you know कोई चमक हमें दिखी है तो वो है Alivardi Khan Gardi, sorry Ibrahim Khan Gardi, I am sorry not Alivardi, Ibrahim Khan Gardi. तो इब्राहिम खान गार्दी इज डेफिनेटली जो है यहाँ का फॉरगॉटन हीरो, जो कि जो कि इस बैटल को पूरा एक नया मोड़ दे सकते थे, राइट। ये अच्छा अटैक यहाँ पे हो रहा था। नाउ अब इसी समय इसी समय जब वो मूव हुआ तो इसी समय सदाशिव भाव ने सेंट्रल मूव किया, और सदाशिव भाव के पास उस समय हुआ करते थे हुजरात, राइट, हुजरात, हुजरात, हुजरात क्या है? हुजरात का सेंट्रल मूव, और हुजरात वो हैं जो बहुत स्किल्ड हैं, जो बहुत ट्रेंड ऑफिसर्स हैं, जो बहुत ट्रेंड सोल्जर्स हैं, उन लोगों ने सेंटर अटैक किया और टेक्निकली तबाह कर दिया यहाँ पे। तो ये थोड़ी देर के लिए, आधे दिन के लिए, ये सब एक ही दिन में हो रहा है बाय the way, है ना, ऑफकोर्स एक ही दिन में हो रहा है। तो ये ये अटैक हुआ, ये अटैक हुआ और इन्होंने काफी हद तक पियर्स कर दिया। ऐसा लगा कि भाई बहुत बेहतरीन मूव है, है ना, जो है मजा ही आ जाएगा। तो ये बहुत सही चल रहा था। नाउ नेक्स्ट मूव जो था वो होलकर का था, Malhar Rao Holkar, Malhar Rao Holkar. But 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 Malhar Rao Holkar शुरू से ही इस फॉर्मेशन के फेवर में नहीं थे। वो इब्राहिम खान गर्दी से उनकी बनती नहीं थी, right, and he was not at all aligned तो कि यह मैं इस फॉर्मेशन में लड़ूं। और जब बात होती है कि आपको अटैक करना है तो सर अटैक ही नहीं करते हैं, साइडवेज चले जाते हैं। तो ये और सिंधिया जिनका वेट हो रहा है कि हाँ आप अटैक करिए, ये साइडवेज चले जाते हैं और यहीं पे पूरी पूरी पूरा जो दिन है वो खराब हो जाता है। नाउ नाउ इट्स टाइम कि हाँ अब्दाली मूव बनाए। अब्दाली को अब मौका मिल गया है, अब्दाली के पास फ्री फ्लैंक है, अब ये घुमा के अटैक कर सकता है। अब्दाली अब्दाली जो है के पास रिजर्व सोल्जर्स हैं, राइट, अब जो इसको वापस सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे और जो भी थोड़ा बहुत नुकसान हो चुका था उसको भी मैनेज करेंगे। देखते देखते अब्दाली पूरी कहानी बिगाड़ देगा, राइट, है ना। जो ऐसा लग रहा था कि हाँ भाव जीतने वाले हैं, है ना। एक इसमें एक और जो है उसके जो ऊंट हैं, अब्दाली के जो ऊंट हैं यहाँ पे, आ, उनको बोलते हैं जम्बूराक्स। अब्दाली के ऊंटों को बोलते हैं जम्बूराक्स, जम्बूराक्स, जम्बूरा, जम्बूराक्स। जम्बूराक्स बेसिकली ऊंट है और उनके ऊपर बंदूकें लगा रखी, छोटी छोटी तोपें लगा रखी हैं और वो गोलियां चलाना शुरू करते हैं और तबाही मच जाती है जो है मराठास के खेमे।
राइट। और इसमें एक गोली आके सीधे जो है विश्वास राव के सर पे लगती है और ऑन द स्पॉट विश्वास राव की डेथ हो जाती है। एक बड़ा लीडर डेड। दूसरा सदाशिव भाव तुरंत हाथी से कूदते हैं, भाग के पास जाते हैं विश्वास राव के पास, हाँ कि ठीक है नहीं है समथिंग। अब एकदम से पैनिक क्रिएट हो गया कि भाव भी जो है नहीं दिख रहे हैं, राइट, विश्वास राव को गोली लग चुकी है, मराठा कैंप पूरा पैनिक में, और अब जो है you know अब यहाँ से कुछ भी नहीं बचाया जा सकता, ये पूरा चढ़ जाते हैं इनके ऊपर एंड एक एक को पकड़ पकड़ के ढूंढ ढूंढ के मारा जाता है, राइट। एम्पायर जो मराठा, मराठा जो सोल्जर्स हैं वो ही तितर बितर होने लगते हैं, और ये जो तितर बितर हो रहे हैं उन्हें छोड़ा नहीं जा रहा। कहते हैं कि चांदनी रात थी उस दिन, राइट, चांदनी रात थी और चांदनी रात में रात को भी दिख रहा था कि कौन कहाँ है। रात रात भर पकड़ पकड़ के लोगों को मारा गया है, कैंप में घुस गए हैं, जो महिलाएं हैं उनके साथ जो है बहुत गलत हुआ है। और कहते हैं कि हाँ एक बड़ी तादाद में लगभग बीस हज़ार महिलाएं, बच्चे, इन सबको जो है लेकर गुलाम बनाकर जो है अब्दाली लेकर गया है वापस। तो ये डिज़ास्टर था सोलह, अ, चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ का। और यहाँ से वापसी थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा क्या बहुत मुश्किल है यहाँ से मराठास के लिए वापसी कर पाना। तो जैसे यहाँ पे देखेंगे तो ये एक्चुअली दोनों कैनन्स के जो है दोनों तोपें हैं जो एक दूसरे के ऊपर अटैक कर रही हैं और धुआं धुआं हो रहा है। यहाँ पे ये अब्दाली खड़े हैं बेसिकली, राइट है ना, उनके साथ नजीबुद्दौला वगैरह खड़े हैं। और यहाँ पे बाकी लोगों को ढूंढ पाना बहुत मुश्किल है, खेमे में लोग घुस गए हैं और यहाँ बदसलूकी चल रही है, राइट। तो जो है ये सिचुएशन बहुत बिगड़ चुकी है, बट अब्दाली यहाँ पे जीत जाएंगे, वापस जाएंगे। और यहाँ से वापसी आप समझिए, वापसी मराठास के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगी। और अब ये जो माहौल है, राइट, ये जो सत्रह सौ इकसठ है, ये जो शौक लगेगा थोड़ी देर के लिए फिर भी लगेगा कि टिक जाएंगे, बट ओवरऑल ये डिक्लाइन ही होते चले जाएंगे। तो सत्रह सौ साठ तक जो लग रहा था कि मराठास ही भारत के राजा बनेंगे या भारत के एम्पायर बनेंगे, सत्रह सौ साठ के बाद सत्रह सौ इकसठ की जो बैटल है वो अब क्लियरली बता रही है कि ऐसा नहीं पॉसिबल है। और ये इतना बड़ा शौक है, इतना बड़ा शौक है कि इसके बाद बालाजी बा-, जब बालाजी बाजीराव, जब उनको ये खबर मिलेगी तो उनको शौक लगेगा and he will also die, right. तो सत्रह सौ इकसठ में ही बालाजी बाजीराव भी नहीं रहे। और अब जो है खुला फील्ड है, है ना, पूरा मौका है अंग्रेज़ों के लिए। और अंग्रेज़ यहाँ से, है ना, अब देखिए अंग्रेज़ भी यहीं से राइज करना चालू करेंगे, rise of East India Company. तो I hope जो है ये कहानी आपको समझ में आई होगी, राइट। हमने बात करी राइज ऑफ मराठास की, हमने बात करी अहमद शाह अब्दाली की, हमने बात करी battle of panipat की, राइट। बाकी हम मिलते हैं इन द नेक्स्ट वीडियो। बाद में बीच में आप पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए, एग्जाम आ रहा है, बहुत पास है, right. And do let me know in the comments your feedback, do let me know in your comments कि और टॉपिक्स हमें क्या टेकअप कर लेना चाहिए। Thanks lot, see you again, bye bye, take care.